हलो फ्रेंड दायम राजीब और वेलकम तू माई चैनल M.E.T. यानी मौडर्न एक्सपरिमेंट और टेक्नलाजी में तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे इसर आईक्यू 8 पैनल के बाड़े में जो एक हैनीवेल का प्रोडक्ट है ठीके ये पैनल एक्तम fully intelligent पैनल है और ये पैनल वर सा complicated भी इस पैनल के connection तो हम इस पैनल का connection इस पैनल का user interface और इस पैनल का manual कैसा होता है क्या क्या करना पड़ता है इस पैनल के बाड़े में सारे सब कुछ details में बताऊंगा ठीक है तो इस वीडियो में बने रही हैगा बिल्कुल भी skip मत कीजिएगा I hope ये वीडियो आप लोगों बहुत अच्छा लेगा और helpful भी होगा तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंट ये रहा हमारा एसर का IQ8 पैनल ठीक है तो ये पैनल fully intelligent है और ये पैनल हनीविल का है ठीक है ये हनीविल का एक अच्छा प्रडक्ट है और ये पैनल fully intelligent है और थोड़ा सा complicated भी है तो इस पैनल की उपर आप देख सकते एक लॉक है और नीचे भी एक लॉक है जहा पैनंगे जादा कूछ नहीं रहता हूँ हम आपको बात में दिखायेंगा थीक है तो यहाँ पर आप देख सकती लॉक को आकई से कहलते है तो यह है देखिया हमने चावasmuk को दे export गोल लिया तो ये लॉक कानल का सिब ऊपर वाला जो जो पहर है ये वर कवर कुल आए चैनल तो चलिए आपके सामने ही कौलते हैं आप देख सकते हैं कि इसको लॉक किया और इस पैनल को कौल लिया तो अभी इस पैनल के अंदर वालो जो इंटरफेस ही यह बहुत इंटरेस्टिंग और कॉंप्लिकेटिव भी है तो थोड़ा सा इसको भी जानते देख लिए ठीक है तो यह जो आप वैर्स देख रहे हैं यह साड़े वैर्स लूप का है ठीक है तो मैंने जैसे अडरेसिबल पैनल में पहले कहा था कि एक लूप मतलब जो एक पॉजिटिव और नेगेटिव जो निकलता है पैनल से वो साड़े डिटेक्टर्स भाया होके फिर से पैनल पर ही यह कॉन्विन्चिन एंड्रसेबल पैनल है तो इसमें चार वैर आता है ठीक है एक लूप जो इन होता है और एक लूप जो आउट होता है ठीक है तो आता है आप यहापर ऊपर मैं देख सकते हैं आपर तीन लूप कर्ड़ लगा हुआ है तीन लूप के वज़ए से वाग उपर में तीन लूप है और नीचे यहाँ पर देखिए एक लूप कड़ लगा हुआ है तो और एक लूप है मतलब फोर लूप है और नीचे जो लूप कड़ लगाने की जगा खली होती है वहाँ पर लूप कड़ लगा जा सकते हैं मतलब यह छे लूप का पैनल और यह जो ल इसके बाहर भी थोड़ा सा complicated है लेकिन इसके बाहर भी बहुत अच्छी तरह से इसको design क्या गया है आप देख सकते हैं पहले इसको lock को unlock करना पड़ेगा पैनल को otherwise ये काम नहीं करेगा ठीक है तो चावी को देखें इसको unlock कीजिए और unlock करने के बाद ये पैनल काम करेगा इसक पैनल में कुछ 100 fault कर रहा है ठीक है तो सबसे पहला हम पैनल को reset करेंगे तो reset करने के लिए उस lock वाले की के नीचे reset button है तो इस button को दबा दीजिएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी पैनल reset हो रहा है ठीक है अभी आप देख सकते हैं पर पैनल reset हो गया है और reset होके कुछ faults भी दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1,2,8 fault है हाँ 1,2,8 fault यहाँ पर पैनल दिखा रहा है मतलब क्या है 1 और 8 के मतलब है कि यहाँ पर 8 fault एकुल मिला के 8 fault है ठीक है तो आभी 8 fault को हम कैसे देखेंगे नीचे बाले बटन को दबा के आप एक जो इस तरह से इस fault को हम फॉल्ट को रेकोगनाइस का सब्सक्राइब को देख सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं बदर और पर रने के बाद पैनल में जो बदर आता है उस बदर को आफ करने के लिए इसको उस बटन को दबाएए और यहाँ पर देखते हैं का का सिस्टेम होता है काम करता है तो चलिए नीचे वाले पैनल को देखते हैं तो नीचे वाले पैनल पे भी एक लॉक लगा हुआ होता है ठीक है उसको उपन करने के बाद आपको इसी तरह से एक इंटरफेस मिलेगा जहाँ पर डो बैटरी अलग से रगने का और जो वैर है वैर को कनेक्ट करने के लिए वैर्स को सही तरह से कनेक्ट करने के लिए ट्रमिनल के मिलेगे लेकिन यहाँ पर बैटरी के दो खासिया थे कि आम दूसरे पैनल में देखते हैं कि बाड़ा 24 वोल्ट करने के लिए हम बैटरी को सिरीज में लगा ते ठीक है लेकिन यहाँ पर तो इस तरह से जो डिस्प्ले में सब कुस दिखा जाता है तो इस तरह में बहुत कुछ यूनिक है जैसे सिल्डेट केविली यूज़ किया जा सकता है उसके अलावा कुछ और करेंगे तो केविल फॉल्ट भी आएगा तो यह रहा पूरा इंटर्फेस तो चलिए तो फ्रेंट ulह को एक्षा लगा है तो प्लिस इस व Über seront पे अपअब लोगो चितना हो सके इसार पैंल के बड़ी में मताने की और कुसिस कैया है जैनकरी में इक की अगर कुछ और पूछना है तो प्लीस वीडियो में कॉमेंट करके पूछिएगा ठीकिए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीस इस वीडियो को ज़दा सदा लाइक कीजिएगा जो नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पहले भी मैंने ऐसे बहुत सारे वीडि